नमस्कार दोस्तों, मैं गणेश स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel exam cracker knight. और इस वीडियो के अंतर्गत अपन टॉप 50 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे मराठा साम्राज्य से संबंधित, जो पिछले वर्षों में पूछे गए क्वेश्चन है। इसके अलावा जो संभावित प्रश्न है वो सारे अपन इस वीडियो के अंतर्गत डिस्कस करने वाले हैं। तो अपन सीक्वेंस से टॉपिक वाइज डिस्कस कर रहे हैं। तो अपन अभी हमारा टॉपिक है मराठा साम्राज्य, तो ये आता है मध्यकालीन भारत के अंतर्गत, मध्यकालीन भारत का इतिहास। इसके बाद में अपन डिस्कस करने वाले हैं आधुनिक भारत, मॉडर्न हिस्ट्री भी अपन डिस्कस करेंगे। अगर पिछले आपने वीडियोस नहीं देखे तो जरूर देखें। पिछले वीडियो में अपन ने डिस्कस किया था मुगल काल से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन, तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं अपन। प्रत्येक क्वेश्चन के लिए आपके पास में दस सेकंड है, दस सेकंड में आपको आंसर कमेंट करना है। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। तो क्वेश्चन को सबसे पहले तो आपको आराम से पढ़ना है, जल्दबाजी नहीं करनी है, आराम से पढ़ना है और फिर आपको आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। पचास क्वेश्चन डिस्कस अपन इस टॉपिक से करने वाले हैं। मराठा साम्राज्य जो जो कि सोलह सौ चौहत्तर से लेकर के अठारह सौ अठारह तक, ठीक है। तो ये साम, मराठा साम्राज्य, इसके अलावा अपन डिस्कस करेंगे इसमें पचास क्वेश्चन। तो पचास में से आप कितने क्वेश्चन सही कर सक करते हैं, आप अपनी तैयारी को अच्छे से जान सकते हैं। सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो चलो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। मराठों ने सर्वप्रथम किसके अधीन कार्य कर प्रशासनिक अनुभव प्राप्त किया? तो इन्होंने मराठाओं ने किनके अधीन कार्य किया था? देवगिरी के यादवों के अधीन, बहमनी सल्तनत के अधीन, अहमदनगर, बीजापुर व गोलकुंडा के अधीन, और इनमें से कोई नहीं। आपके पास में दस सेकंड, आंसर कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का राइट आंसर क्या है? क्वेश्चन को आप आराम से पढ़ें और आराम आराम से इसका आंसर कमेंट करें। चलिए time up. Question number first का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, देवगिरी के यादवों के अधीन इन्होंने कार्य किया था, अपना प्रशासनिक अनुभव प्राप्त किया था। क्वेश्चन नंबर दो, निम्नलिखित में से गुरिल्ला युद्ध का पथ प्रदर्शक कौन था? गुरिल्ला युद्ध यानी कि छापा मार, चुप चुप के बाद में आक्रमण करते थे दुश्मनों पे, उसको बोलते गुरिल्ला या छापामार युद्ध। पथ प्रदर्शक कौन था? किसको कहा जाता है गुरिल्ला युद्ध का पथ प्रदर्शक? प्रदर्शक औरंगजेब को, अकबर को, शिवाजी को, बालाजी को। टाइम सब, ठीक है, समय समाप्त। क्वेश्चन नंबर तीन का right answer option C, Shivaji को। किसको कहा जाता है मित्रों? शिवाजी को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर तीन, मराठों के बर्गीगिरी यानी कि गुरिल्ला युद्ध प्रणाली या छापामार युद्ध प्रणाली गुण का सबसे पहले और सबसे अधिक उपयोग किसने किया? मलिक अंबर ने, शाहजहाँ ने, जहांगीर ने और औरंगजेब ने। इस युद्ध प्रणाली का सबसे पहले और सबसे अधिक प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? छापामार युद्ध प्रणाली या गुरिल्ला युद्ध प्रणाली?
समय समाप्त। क्वेश्चन नंबर तीन का right answer option A Malik Ambar के द्वारा। ठीक है, मलिक अंबर के द्वारा सबसे पहले और सबसे ज़्यादा प्रयोग किया गया था छापामार युद्ध प्रणाली या गुरिल्ला युद्ध प्रणाली का। ठीक है, महाराणा प्रताप ने भी ये युद्ध प्रणाली अपनाई थी, वो पहाड़ों में रहते थे और वहीं से आक्रमण करते थे। ठीक है, छापामार युद्ध प्रणाली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर चार, शिवाजी के प्रशासन में पेशवा कहा जाता था। ठीक है, तो शिवाजी के समय प्रशासन में, शिवाजी के प्रशासन के समय पेशवा किसे कहा जाता था? धार्मिक मामलों के मंत्री को, रक्षा मंत्री को, प्रधानमंत्री को, न्याय मंत्री को। पेशवा किसे कहा जाता था? काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी। पेशवा, पेशवा मीन्स क्या होता है? तो पेशवा मीन्स होता है मित्रों प्रधानमंत्री। ठीक है, प्रधानमंत्री, ऑप्शन सी राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पाँच, चौथ क्या है? ठीक है, चौथ, चौथ का आपको मतलब बताना है। उस समय मराठा साम्राज्य, मराठा कालीन, उस समय आपको बताना चौथ का मतलब क्या है। ठीक है, चौथ क्या था? औरंगजेब द्वारा लगाया गया धार्मिक कर, शिवाजी द्वारा लगाया गया मार्ग कर, अकबर द्वारा वसूल किया जाने वाला सिंचाई कर, और ऑप्शन डी पड़ोसी राज्यों पर शिवाजी द्वारा लगाया गया भूमि कर। तो कौन सा कर है इसमें से जो कि चौथ कहलाता था? चौथ। टाइम सब। ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी पड़ोसी राज्यों पर शिवाजी द्वारा लगाया गया भूमि कर, उसे क्या कहा जाता था? चौथ। क्वेश्चन नंबर सिक्स, मराठा राज्य का दूसरा संस्थापक किसे कहा जाता है? राजा राम जी को, बालाजी विश्वनाथ को, बाजीराव प्रथम को, बालाजी बाजीराव को। तो दूसरा संस्थापक किसे कहा जाता है? मराठा राज्य का दूसरा संस्थापक। टाइम सब। क्वेश्चन नंबर सिक्स का right answer option B right answer, Balaji Vishwanath को कहा जाता है मराठा राज्य का दूसरा संस्थापक। क्वेश्चन नंबर सात, निम्नलिखित यूरोपीय शक्तियों में से किसने शिवाजी को तोपें प्रदान की? तो शिवाजी को जो तोपें दी गई थी तो किसके द्वारा दी गई थी? पुर्तगालियों द्वारा, डचों द्वारा, अंग्रेजों द्वारा, फ्रांसीसियों द्वारा। ठीक है, तो किसके द्वारा शिवाजी को तोपें प्रदान की गई? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर सात का? टाइम सब। क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर ऑप्शन सी अंग्रेजों द्वारा। ठीक है, अंग्रेजों द्वारा इनको तोपें प्रदान की गई थी शिवाजी को। क्वेश्चन नंबर आठ, शिवाजी का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? रायगढ़, कालानौर, रायचूर, आगरा। शिवाजी का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था?
टाइम सब क्वेश्चन नंबर आठ का right answer option A Raigad. Okay, Raigad में हुआ था इनका राज्याभिषेक। चलिए क्वेश्चन नंबर नौ, किसके शासनकाल में मराठा प्रमुख संभाजी की हत्या कर दी गई थी? ठीक है, किसके शासनकाल में मराठा प्रमुख संभाजी की हत्या कर दी गई थी? औरंगजेब के समय में, शाहजहां, जहांगीर, अकबर। उस समय किसका शासन था? जल्दी से कमेंट करें। मुगल शासक कौन थे उस टाइम जब संभाजी की हत्या हुई थी उस टाइम? ठीक है, बिल्कुल इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए औरंगजेब। ठीक है, औरंगजेब, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा औरंगजेब। क्वेश्चन नंबर दस, शिवाजी के साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? शिवाजी ने राजधानी कहाँ बनाई? शिवाजी के साम्राज्य की राजधानी कौन सी थी? पुणे, रायगढ़, कारवाड़, पुरंदर। टाइम सब क्वेश्चन नंबर दस का right answer option B Raigad. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, पानीपत का तीसरा युद्ध चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ में हुआ था। अब ये किन किन के मध्य हुआ था ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, देख सकते हैं आप कितनी बार पूछा गया है, कौन कौन से डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में पूछा गया है, तो इसका आंसर कमेंट करना आपको इंपॉर्टेंट है। तीसरा युद्ध हुआ था चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ को, यह भी ध्यान में रखना। अब आप ये कमेंट करें किन किन के मध्य हुआ था। चलिए समय समाप्त। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी, ठीक है, पेशवा बाजीराव द्वितीय और अहमद शाह अब्दाली के मध्य हुआ था ये पानीपत का तीसरा युद्ध चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ को। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह, शिवाजी का सर्वाधिक प्रभा शिवाजी सर्वाधिक प्रभावित थे। शिवाजी सबसे ज़्यादा किससे प्रभावित थे? मीराबाई से, जीजाबाई से, चांद बीबी से और हजरत हजरत महल से। टाइम सब इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है, जीजाबाई से। अब आप ये कमेंट करें जीजाबाई कौन थी, ठीक है, जीजाबाई शिवाजी की क्या लगती थी, कमेंट करके बताइए क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह, अष्ट प्रधान मंत्री परिषद किस शासक के शासनकाल में थे? अष्ट प्रधान, ठीक है, टीपू सुल्तान, अकबर, शिवाजी, कृष्णदेव राय। टाइम सब इसका राइट आंसर हो जाएगा option C Shivaji. Question number चौदह, शिवाजी के राजनीतिक गुरु एवं संरक्षक कौन थे? ठीक है, इनके राजनीतिक गुरु और संरक्षक कौन थे? समर्थ रामदास, शाहजी भोसले, दादा दादाजी कोंडदेव और इनमें से कोई नहीं। संरक्षक ध्यान में रखिए इसको, क्योंकि इसी प्रकार का क्वेश्चन आगे आएगा, इसमें आपको मिलान करना ध्यान में रखना इसको।
चलिए टाइम से इसका right answer option C, Dadaji Kondadev. ठीक है, दादाजी कोंडदेव, सॉरी दादाजी कोंडदेव क्या थे? इनके संरक्षक और राजनीतिक गुरु थे। चलिए अब आपके सामने ये आ चुका। अब आपको एक तरफ तो बताना, ये एक तरफ तो ये है इनके नाम है और एक तरफ ये दे रखे हैं कि शिवाजी के क्या लगता था। ठीक है, समर्थ समर्थ रामदास जी शिवाजी के क्या लगते थे, शाहजी भोसले क्या लगते थे। तो आपको इसमें मिलान करना है। आपके पास में पंद्रह सेकंड, सही आंसर क्या क्या होगा इसका आंसर कमेंट करें। पंद्रह सेकंड आपके पास। चलिए समय समाप्त। इसका राइट आंसर इस प्रकार से, ठीक है, समर्थ रामदास जी तो क्या थे? शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु थे। शाहजी भोसले क्या थे? शिवाजी के पिताजी थे। दादाजी कोंडदेव क्या थे? शिवाजी के संरक्षक थे। और जीजाबाई कौन थी? तो जीजा जीजाबाई थी मित्रों शिवाजी की माता का नाम। इस प्रकार से सम्मिलित हो जाएगा। इसी प्रकार का एक और क्वेश्चन देखते हैं आगे। नेक्स्ट आपके सामने क्वेश्चन नंबर है सोलह, ठीक है, क्वेश्चन नंबर सोलह है और इसमें भी आपको सम्मिलित ही करना है। एक तरफ तो आपको दे रखी है घटना और एक तरफ दे रखी है वर्ष, कौन सी घटना कौन से वर्ष में हुई थी, तो इसको आपको सम्मिलित करना है। बीजापुर के सरदार अफजल खां की हत्या कब हुई थी? दक्कन के मुगल सूबेदार शाही इस्ता खां पर पूना हमला कब हुआ था? पूना में हमला कब हुआ था? सूरत की प्रथम लूट कब हुई थी और सूरत की दूसरी लूट कब हुई थी? तो जल्दी से आंसर इसका कमेंट करें, कौन सी घटना कब हुई है, जल्दी से आंसर कमेंट करें। चलिए टाइम सब क्वेश्चन नंबर सोलह का राइट आंसर हो जाएगा इस प्रकार से, ठीक है। बीजापुर के सरदार अफजल खां की हत्या हुई थी सोलह सौ उनसठ में। दक्कन के मुगल सूबेदार शाह इस्ता खां पर पूना में हमला सोलह सौ तिरसठ में। सूरत की प्रथम लूट हुई थी सोलह सौ चौंसठ में। सूरत की दूसरी लूट हुई थी सोलह सौ सत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह, इसमें भी आपको सम्मिलित करना है। एक तरफ आपको दे रखे है अष्टप्रधान के सदस्य और एक तरफ दे रखे है उनका अर्थ, उनका अर्थ बताना है। मजूमदार और आमत्या का अर्थ क्या होता है, तो ये अर्थ आपको बताने हैं। तो जल्दी से कमेंट करिए, इसका सही आंसर क्या होगा। दस सेकंड आपके पास में, पंद्रह सेकंड आपके पास में।
चलिए टाइम सब, ठीक है, बीस सेकंड हो गए, तो आंसर आपने किया होगा इसका राइट आंसर इस प्रकार से, ठीक है। मजूमदार या आमत्या का मतलब होता है वित्त एवं राजस्व मंत्री। वाक्यान्विष मंत्री कौन सा होता है? गृह मंत्री। सुमंत या दबीर विदेश मंत्री। सुरनिस या सचिव कौन होता है? शाही पत्र विभाग का प्रधान। इस प्रकार से सुमेलित हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह, दास बोध के रचनाकार थे, ठीक है। दास बोध, दास बोध, दास बोध जो ग्रंथ है उनके रचनाकार बताने कौन है? तुलसीदास, सूरदास, कबीरदास, समर्थ रामदास। दस सेकंड आपके पास में आंसर कमेंट करें, सही आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर अठारह का? दास, दास बोध के रचनाकार थे। चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, समर्थ रामदास थे दास बोध ग्रंथ के रचयिता। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार था, कौन था ये? पेशवा बाजीराव द्वितीय, रघुजी भोसले, दौलत राव सिंधिया, इनमें से कोई नहीं। टाइम सब इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पेशवा बाजीराव द्वितीय। क्वेश्चन नंबर बीस, सरंजामी प्रथा किससे संबंधित है? मराठा भू राजस्व व्यवस्था से, तालुकदारी प्रथा से, कुतुबशाही प्रशासन से, इनमें से कोई नहीं। सरंजामी प्रथा किससे संबंधित है? टाइम सब इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मराठा भू राजस्व व्यवस्था से। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, वह कौन वह से बीजापुर सुल्तान सोलह सौ उनसठ में शिवाजी को जिंदा या मुर्दा पकड़कर लाने के लिए भेजा था, ठीक है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। इनायत खां, अफजल खां, शाइस्ता खां, सैयद बांदा। दस सेकंड आपके पास में आंसर कमेंट करें, सही आंसर क्या है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, सही आंसर। चलिए टाइम सब क्वेश्चन नंबर इक्कीस का right answer option B Afzal Khan, ठीक है, अफजल खां। क्वेश्चन नंबर बाईस, शिवाजी मुगलों की कैद से भाग भागने के समय कौन से नगर में कैद थे? ठीक है, तो या कह सकते हैं शिवाजी मुगलों की कैद से भागते समय कौन से कैद, कौन से नगर की कैद में थे वो? ग्वालियर, आगरा, दिल्ली, कानपुर। सही आंसर। टाइम सब क्वेश्चन नंबर बाईस का राइट आंसर ऑप्शन बी, ठीक है, आगरा, ठीक है, आगरा में कैद थे शिवाजी। क्वेश्चन नंबर तेईस, ग्वालियर राज्य की स्थापना किसने की थी? माधवराव सिंधिया ने, बाजीराव सिंधिया ने, महादजी सिंधिया ने, जीवाजीराव सिंधिया ने। ग्वालियर राज्य की स्थापना किसने की थी या किसके द्वारा की गई थी?
चलिए टाइम सब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का राइट आंसर हो जाएगा option D Jivajirao Scindia. Okay, Jivajirao Scindia, इन, इनके द्वारा स्थापना की गई थी ग्वालियर राज्य की। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौबीस, एक इतिहासकार ने पानीपत की तीसरी लड़ाई को स्वयं देखा, ये कौन था? खफी खां, काशीराज पंडित, दत्ताजी पिंगले और हरचरण दास। पानीपत की लड़ाई को उन्होंने स्वयं देखा, प्रत्यक्ष रूप से देखा, कौन से, किसके द्वारा देखा गया था ये, कौन से इतिहासकार थे उस टाइम? चलिए टाइम सब क्वेश्चन नंबर चौबीस का राइट आंसर ऑप्शन बी, ठीक है, काशीराज पंडित। काशीराज पंडित, पंडित वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, शिवाजी द्वारा दुर्गों पर किए गए अधिकार का सही क्रम है। तो शिवाजी ने पहले कौन से दुर्ग पे अधिकार किया, फिर कौन से पे किया, तो इस प्रकार से आपको बताना है। तो इसमें से सही क्रम कौन सा है, आपके पास में दस सेकंड सही आंसर कमेंट करें। चलिए टाइम सब क्वेश्चन नंबर पच्चीस का राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए राइट आंसर, ठीक है। सिंहगढ़ या कोंडाण का दुर्ग जीता पहले, फिर बाद में तोरण का, फिर पुरंदर का, फिर रायगढ़ का, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए राइट आंसर। चलिए जी क्वेश्चन नंबर छब्बीस, शिवाजी का जन्म कहाँ हुआ था? कौन से दुर्ग में शिवाजी का जन्म हुआ था? शिवनेर दुर्ग, रायगढ़ दुर्ग, रायगढ़, पन्हाला दुर्ग, इनमें से कोई नहीं। शिवाजी का जन्म कहाँ हुआ था? वेरी इंपॉर्टेंट है ये भी, सही आंसर क्या होगा? समय समाप्त। क्वेश्चन नंबर छब्बीस का right answer option A right answer, Shivner Durg. Shivner Durg में जन्म हुआ था शिवाजी का। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, शिवाजी औरंगजेब के आगरा दरबार में कब उपस्थित हुए? ठीक है, शिवाजी औरंगजेब के आगरा दरबार में कब उपस्थित हुए थे? सोलह सौ पैंसठ में, छियासठ में, सड़सठ में या फिर अड़सठ में? टाइम सब क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी राइट आंसर, सोलह सौ छियासठ में यह आगरा दरबार में उपस्थित हुए थे औरंगजेब के सामने कौन? शिवाजी। चलिए क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, संभाजी के बाद में, संभाजी के बाद मराठा शासन को किसने सरल और कारगर बनाया? किसके द्वारा बनाया गया था सरल और कारगर संभाजी के बाद में? राजा राम ने, बालाजी विश्वनाथ ने, गंगाबाई ने, नानाजी देशमुख ने।
टाइम सब क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बालाजी विश्वनाथ ने। ठीक है, बालाजी विश्वनाथ। क्वेश्चन नंबर उनतीस, शिवाजी को राजा की उपाधि किसने प्रदान की थी? शिवाजी को राजा की उपाधि किसने प्रदान की थी? बीजापुर के शासक ने, अहमदनगर के शासक ने, औरंगजेब ने या फिर महाराजा जयसिंह ने? तो ये प्रदान की गई थी औरंगजेब के द्वारा। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तीस, शिवाजी ने कब छत्रपति की सॉरी शिवाजी ने कब छत्रपति की उपाधि धारण कर अपना राज्याभिषेक करवाया? ठीक है, छत्रपति शिवाजी, तो छत्रपति की जो उपाधि की धारण की थी शिवाजी ने, वो कब की थी और फिर राज्याभिषेक करवाया था, कब करवाया था? अप्रैल सोलह सौ पैंसठ, जून सोलह सौ पिचहत्तर, अप्रैल सोलह सौ अस्सी, जून सोलह सौ चौहत्तर। शिवाजी ने छत्रपति की उपाधि कब धारण की थी? चलिए जी, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी राइट आंसर, जून सोलह सौ चौहत्तर में। ठीक है, जून सोलह सौ चौहत्तर में छत्रपति की उपाधि धारण की और राज्याभिषेक करवाया। क्वेश्चन नंबर इकतीस, काशी के किस प्रसिद्ध विद्वान ने शिवाजी का राज्याभिषेक करवाया? ठीक है, राज्याभिषेक अभी भी देखा था आपने पिछले क्वेश्चन में, तो ये कब हुआ था? तो आप देख सकते हैं कब हुआ था, सोलह सौ और चौहत्तर में हुआ था, जून सोलह सौ चौहत्तर में। अब ये जो हुआ था राज्याभिषेक, तो ये काशी के कौन से विद्वान के द्वारा इनका राज्याभिषेक करवाया गया था? श्री विश्वेश्वर जी गंगा भट्ट, गुरु रामदास जी, श्री विश्वनाथ शर्मा और इनमें से कोई नहीं। सही आंसर क्या है? टाइम सब क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का right answer option A right answer है, श्री विश्वेश्वर जी गंगा भट्ट के द्वारा इनका राज्याभिषेक कराया गया। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, शिवाजी को पहाड़ी चूहा व साहसी डाकू की संज्ञा किसने दी? जयसिंह ने, अफजल खां, औरंगजेब, इनमें से कोई नहीं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है भी। शिवाजी को पहाड़ी चूहा या साहसी डाकू की संज्ञा किसके द्वारा दी गई थी मित्रों? चलिए जी टाइम सब, तो ये दी गई थी मित्रों औरंगजेब के द्वारा। किसके द्वारा? औरंगजेब के द्वारा। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, शिवाजी ने मजबूत नौसेना का गठन किया था। शिवाजी का सर्वप्रथम नौसैनिक बेड़ा कहाँ स्थापित था? कोलाबा, जंजीरा, एलिफेंटा, इनमें से कोई नहीं।
टाइम सब इसका right answer option A right answer Kolaba. ठीक है, कोलाबा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, शिवाजी के बाद क्रमशः दूसरा छत्रपति और एवं दूसरा पेशवा कौन बना? तो जल्दी से कमेंट करें, सही आंसर क्या, दस सेकंड आपके पास। चलिए टाइम से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ठीक है, शिवाजी के बाद दूसरा छत्रपति कौन या दूसरा छत्रपति की उपाधि संभाजी और दूसरा पेशवा तो कवि कलश। Option C right answer. Question number पैंतीस, किस मराठा शासक के शासनकाल को पेशवाओं के शासनकाल के नाम से जाना जाता है? ठीक है, तो किसके शासनकाल को पेशवाओं का शासनकाल कहा जाता है या जाना जाता है? राजाराम, शिवाजी द्वितीय, साहू, संभाजी। सही आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर पैंतीस का? चलिए जी टाइम सब क्वेश्चन नंबर पैंतीस का right answer option C Shahu. ठीक है, साहू। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, मराठा साम्राज्य की सबसे बहादुर महिला कौन थी? ताराबाई, येसुबाई, सईबाई, सोयराबाई। सबसे बहादुर महिला मराठा साम्राज्य की कौन थी? तो ये थी मित्रों Tarabai. Okay, Tarabai, option A right answer. Question number सैंतीस, किसे लड़ाकू पेशवा और हिंदू शक्ति का अवतार कहा जाता है? बाजीराव प्रथम, बालाजी विश्वनाथ, बालाजी बाजीराव, इनमें से कोई नहीं। लड़ाकू पेशवा और हिंदू शक्ति का अवतार किसे कहा जाता है? चलिए टाइम से इसका right answer option A Bajirao प्रथम को। किसको कहा जाता है? बाजीराव प्रथम को। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, निम्न में से किसने पुर्तगालियों से साल सेठ एवं बेसिन के द्वीपों को द्वीपों द्वीपों को छीना? ठीक है, किनसे छीना गया था? पुर्तगालियों से। कौन कौन सा? तो साल सेठ एवं बेसिन के द्वीप। तो ये छीने गए थे किसके द्वारा? बाजीराव प्रथम, बालाजी विश्वनाथ, बालाजी बाजीराव, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर अड़तीस का राइट आंसर। चलिए जी टाइम सब क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का राइट आंसर ऑप्शन ए बाजीराव प्रथम। क्वेश्चन नंबर उनचालीस, किसके समय में मराठा शक्ति अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंची तथा साथ ही मराठा शक्ति का पतन भी आरंभ हुआ? बाजीराव प्रथम, बालाजी विश्वनाथ, बालाजी बाजीराव।
टाइम सब इसका राइट आंसर हो जाएगा option C right answer Balaji Bajirao. ठीक है, बालाजी बाजीराव के समय मराठा शक्ति अपने चरम पे पहुंची थी। इसके अलावा इन्हीं के समय मराठा शक्ति का क्या पतन होना भी आरंभ हो गया था। क्वेश्चन नंबर चालीस, किस मराठा सरदार ने सत्रह सौ अट्ठावन उनसठ में पंजाब विजय किया? रघुजी भोसले, रघुनाथ राव, मल्हार राव, इनमें से कोई नहीं। समय समाप्त। क्वेश्चन नंबर चालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी रघुनाथ राव। ठीक है, रघुनाथ राव। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, किसने दिल्ली में मुगल बादशाह की सहायता के लिए रखे गए अपनी सेना का वेतन चुकाने के लिए दिल्ली के दीवान आम की छत से चांदी निकलवा ली? किसने निकलवाई थी ये? ठीक है, क्वेश्चन को दोबारा से रीड कर रहा हूँ, अच्छे से जरूर ध्यान में रखना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। किसने दिल्ली में मुगल बादशाह की सहायता के लिए रखे गए अपनी सेना का वेतन चुकाने के लिए दिल्ली के दीवान ए आम की छत से चांदी निकलवा ली? किसने निकलवा ली? सदाशिव राव भाऊ, मल्हार राव, रघुनाथ राव, इनमें से कोई नहीं। सही आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर इकतालीस का राइट आंसर? चलिए टाइम सब क्वेश्चन नंबर इकतालीस का राइट आंसर ऑप्शन ए, ठीक है, सदाशिव राव भाव। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जरूर ध्यान में रखिए क्वेश्चन नंबर इकतालीस को। क्वेश्चन नंबर बयालीस, शिवाजी के बाद किसने गुरिल्ला युद्ध का संचालन किया? गुरिल्ला मतलब छापामार। बाजीराव प्रथम, बालाजी विश्वनाथ, बालाजी बाजीराव, सदाशिव भाव। शिवाजी के बाद में गुरिल्ला युद्ध का संचालन किसके द्वारा किया गया? चलिए जी टाइम सब क्वेश्चन नंबर बयालीस का राइट आंसर ऑप्शन ए, ठीक है, बाजीराव प्रथम के द्वारा संचालन किया गया था। क्वेश्चन नंबर तियालीस, निम्न में से किसने पानीपत के तृतीय युद्ध में संगठित मराठा सेनाओं का नेतृत्व किया? ठीक है, तो पानीपत के तीसरे युद्ध में जो युद्ध हुआ था उसका नेतृत्व मराठा मराठाओं की तरफ से किसने किया था? दत्ताजी सिंधिया, विश्वास राव, सदाशिव राव भाव, मल्हार राव होलकर। सही आंसर क्वेश्चन नंबर तियालीस का राइट आंसर सही होगा। कौन सा सही होगा? क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री का राइट आंसर। चलिए जी टाइम सब, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी राइट आंसर, ठीक है, ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है क्वेश्चन नंबर चौवालीस, वर्ष सत्रह सौ इकहत्तर में दिल्ली की गद्दी पर शाह आलम द्वितीय को पुनर्स्थापित करने वाला मराठा सरदार था। कौन सा सरदार था? महादजी सिंधिया, नाना फडणवीस, सदाशिव राव भाव, मल्हार राव होलकर।
समय समाप्त। क्वेश्चन नंबर चौवालीस का right answer option A Mahadji Scindia, Mahadji Scindia. Question number पैंतालीस, किसे अंतिम महान पेशवा कहा जाता है? माधवराव नारायण, माधवराव नारायण राव, रघुनाथ राव। अंतिम महान पेशवा इनमें से कौन सा है? समय समाप्त। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस का राइट आंसर है ऑप्शन बी माधवराव, ठीक है, माधवराव। क्वेश्चन नंबर छियालीस, किसके शासनकाल में प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध सत्रह सौ पिचहत्तर से सत्रह सौ बयासी में हुआ था? तो मराठाओं की तरफ से कौन थे, उनका नाम आपको बताना। माधव नार माधव राव नारायण, बाजीराव द्वितीय, नारायण राव और बाजीराव द्वितीय। तो बाजीराव यहाँ पे द्वितीय हो गया, तो इसको फर्स्ट कर लीजिए, ठीक है, बाजीराव प्रथम, बाजीराव प्रथम, ठीक है, बाजीराव प्रथम। टाइपिंग में हो जाता है, उसके लिए क्षमा चाहूँगा। टाइम्स अप, ठीक है, टाइम्स अप। तो क्वेश्चन नंबर छियालीस का राइट आंसर हो जाएगा option A Madhavrao Narayan. Question number सैंतालीस, तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध जो कि अठारह सौ सत्रह से अठारह में हुआ था, इसके दौरान सबसे अंतिम संधि कौन सी थी? ठीक है, यह युद्ध हुआ था उस समय आंग्ल और मराठा में संधि हुई थी, तो यह संधि कौन सी थी? नागपुर की संधि, पूना की संधि, मंदसौर की संधि, कानपुर की संधि। चलिए जी, समय समाप्त। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस का right answer option D Kanpur की संधि। ओके, कानपुर की संधि। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, किसने कहा कि मराठा मराठों का उदय आकस्मिक अग्निकांड की भांति हुआ? ठीक है, मराठाओं का उदय कैसा हुआ? आकस्मिक अग्निकांड की भांति या उनकी अग्निकांड की तरह जैसे। तो ये किसने कहा था? ये ग्रांट डफने, आंद्रविक, एम एम जी रानाडे और यदुनाथ सरकार। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर अड़तालीस का राइट आंसर क्या है? किसके द्वारा कहा गया है कि मराठों का उदय आकस्मिक अग्निकांड अग्निकांड की भांति हुआ? किसने कहा था ये? जल्दी से कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट का राइट आंसर, तो इसका right answer option A right answer हो जाएगा ग्रांट डफ के द्वारा। इतिहास का आर्थिक क्वेश्चन नंबर उनचास, किस मराठा सरदार ने सेना का गठन यूरोपीय ढंग से किया? तो यूरोपीय ढंग से सेना का गठन किस मराठा के द्वारा किया गया, कौन से मराठा सरदार के द्वारा किया गया? महादजी सिंधिया, रघुनाथ राव, मल्हार राव होलकर, इनमें से कोई नहीं। ये हमारा सेकंड लास्ट क्वेश्चन है। सही आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर्टी नाइन का राइट आंसर?
जिन्होंने पिछले वीडियोस नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, उस पर जा, उस पर जाके आप देख सकते हैं क्लिक करके। चलिए जिसमें इसमें आप क्वेश्चन नंबर उनचास का राइट आंसर हो जाएगा option A right answer Mahadji Scindia, Mahadji Scindia. Question number पचास, शिवाजी का अंतिम सैन्य अभियान था। शिवाजी का अंतिम सैन्य अभियान कौन सा था? सलेहर का अभियान, कर्नाटक अभियान, जंजीरा का सिद्धियों के विरुद्ध अभियान और कोंडाणा का अभियान। तो ये जो क्वेश्चन है मित्रों शिवाजी का अंतिम सैन्य अभियान, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है। अंतिम सैन्य अभियान कौन सा है? उम्मीद करता हूँ बिल्कुल इसका आंसर आपको आ रहा होगा। चलिए जिस समय समाप्त क्वेश्चन नंबर पचास का right answer option B Karnataka अभियान। कर्नाटक अभियान शिवाजी का अंतिम सैन्य अभियान था। ओके, तो राइट आंसर आपका ऑप्शन बी। तो अपन ने इस वीडियो के अंतर्गत डिस्कस किया टॉप फिफ्टी क्वेश्चन, ठीक है। कितने? पचास क्वेश्चन अपन ने डिस्कस किए हैं। पचास में से आपने कितने क्वेश्चन किए हैं आप अच्छी तरीके से अपनी तैयारी को जान सकते हैं। अगर आपकी क्वेश्चन कम है तो थ्योरी को अच्छे से पढ़े, दोबारा से पढ़े। ओके, इसके अलावा इससे रिलेटेड अगर आपको पीडीएफ चाहिए मित्रों तो पीडीएफ आपको मिल जाएगी, ठीक है, पीडीएफ आपको मिल जाएगी। इसके अलावा चैनल पे न्यू है मित्रों, अगर पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप को आप ज्वाइन कर सकते हैं। चैनल के नाम से आप सर्च करें, टेलीग्राम ग्रुप मिल जाएगा, वहाँ पे जाके सर्च करें और वहाँ पे ज्वाइन हो जाए, वहाँ पे इसकी आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा। इसके अलावा अगर वीडियो अच्छा लगा तो आपको लाइक करना है, नहीं लगा तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। इसके अलावा चैनल पे न्यू है, अगर अच्छा लगता है तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। पास में जो बेल आइकन है इस पर ऑल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कर ले ताकि आने वाले सभी इंपॉर्टेंट वीडियोस का आपको नोटिफिकेशन तुरंत प्राप्त हो सके। तो अपन मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।